देखिए, एक एग्जांपल से शुरू करेंगे सबसे पहले, जिससे आपका थोड़ा सा एक रिवीजन टाइप भी हो जाएगा, ठीक है। हम अभी स्फेरिकल रिफ्रैक्शन का केस ही लेके चल रहे हैं, तो ये ध्यान रखिएगा आप सभी, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रैक्टिंग इंडेक्स एन वन है, यहाँ पे एन टू है, और ये है आपका एक रियल ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये रियल ऑब्जेक्ट पोल से एक्स दूरी पे रखा गया है और आपसे ये कहा जा रहा है, ऑप्शंस हैं चार, कौन कौन से ऑप्शंस हैं? तो पहला ऑप्शन ये है that N two is greater than N one, so image is always real. Image कैसी आएगी? हमेशा रियल आएगी। दूसरा, N two is greater than N one, image is always virtual, image is always virtual. C है N one is greater than N two, image is always virtual. और डी है N one is greater than N two, image is always real. तो यहाँ पर जो कंडीशन है उस कंडीशन में हम देखें तो कौन सा सही बैठेगा। देखिए ये क्वेश्चन है, रियल ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, रियल ऑब्जेक्ट की दूरी है एक्स पोल से, ठीक है। अब बताइए क्या आएगा इसमें, कौन सा ऑप्शन सही बैठेगा? तो समझिए इसको हम सॉल्व करते हैं। क्या लिख सकते हैं, देखो N two by V minus N one by U equals to N two minus N one by R. ये हमारे पास एक स्टैंडर्डाइज फॉर्मूला है, राइट। अब यहाँ पर आप देखो u जो है वो क्या आएगा, माइनस एक्स आएगा, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो क्या लिख सकते हैं N two by V plus N one by X equals to N two minus N one upon N two minus N one by R. R कैसा आएगा, नेगेटिव या पॉजिटिव?
R कैसा आएगा, नेगेटिव या पॉजिटिव? नेगेटिव आएगा, ठीक है। क्या आएगा? Minus are. सो यहाँ पर हम लिख सकते हैं N two by V equals to, next page पे ले लेता हूँ, N two by V equals to minus times of N two minus N one by R minus N one by X, ठीक है। और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि v is always negative, उस केस में इमेज इज ऑलवेज वर्चुअल। कब? ये स्टेटमेंट लिखा मैंने। अब समझिए, अगर एन टू एन वन से बड़ा है, ठीक है, एन टू एन वन से बड़ा है, अगर एन टू एन वन से बड़ा है इसका मतलब N two is greater than N one, तो N two greater than N one है, इसका मतलब ये नेगेटिव साइन रहेगा और ये नेगेटिव और यहाँ पर भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव है। इसका मतलब v आपको कैसा मिलेगा, हम v की वैल्यू हमें कैसे मिलेगी? क्या v की वैल्यू हमेशा हमें नेगेटिव मिलेगी? यस और नो? अगर एन टू एन वन से बड़ा होगा तो हमें जो वैल्यू मिलेगी इस चीज की, ये कैसे मिलेगी?
Yes.
नेगेटिव मिलेगी। अब ये पॉइंट, ये पार्ट भी नेगेटिव है और ये पार्ट भी नेगेटिव है, तो हमें इमेज, सो हमारे पास जो v की वैल्यू आएगी वो कैसी आएगी? हमेशा नेगेटिव आएगी। और v अगर नेगेटिव है तो इमेज कैसी मिलेगी? हमेशा वर्चुअल मिलेगी, राइट। लेकिन अगर मान लीजिए कि एन वन बड़ा हो एन टू से, क्या हो? एन वन बड़ा हो एन टू से, उस केस में क्या होगा? उस केस में v पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, बिकॉज वो चीज डिपेंड करेगी कहीं ना कहीं x पे जाके। फिर आई बात समझ में? क्लियर है सभी को ये चीज?
Yes sir.
नेक्स्ट देखिए, transverse magnification in a spherical refraction. समझिए, transverse magnification In a spherical reflection, in a spherical refraction, ठीक है। अब ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन के बारे में हम समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक स्फेरिकल रिफ्रैक्शन के लिए हमने ये केस स्टडी करेंगे, ठीक है। ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स n1 है, यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स n2 लिया है। This is the height of the object and ये जो दूरी ली है ये है u, ठीक है। Now the ray goes in such a way like this, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं that we can have height of the image, right. और यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ये एंगल अल्फा है और ये एंगल हम ले लेते हैं बीटा, और जो इमेज मिली उसके लिए हम लिख देते हैं v। क्लियर है यहाँ तक? तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि tan alpha is equals to हम क्या लिख सकते हैं, tan alpha is equals to हम लिख सकते हैं परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर क्या है आपका एच नॉट और बेस क्या है आपका u। क्लियर? सिमिलरली अगर हम देखें यहाँ पर बीटा एंगल के लिए तो क्या लिख सकते हैं, tan beta is equals to perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर कितना आ जाएगा, height of the image by v। बोलो क्लियर है? टेन अल्फा की वैल्यू है एच नॉट बाई यू और टेन बीटा की वैल्यू है एच आई बाय वी, ठीक है। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर अल्फा और बीटा इन दो, ये दोनों जो है एंगल्स जो हमने लिए हैं they are small angle. So we can say tan alpha is approximately alpha और tan beta is approximately beta. क्या ऐसा लिख सकते हैं, राइट? सो इसे हम कंपेयर कर सकते हैं with H naught by U के साथ में और इसे एच आई बाय वी के साथ में, ठीक है। Now we can write n1 sin alpha is equals to n2 sin beta. क्या लिख सकते हैं? n1 sin alpha is equals to n2 sin beta, and sin alpha can be written alpha and sin beta can be written beta. Now we know the value of alpha and beta. So from here alpha is h naught by u. So h naught by u equals to n2 into beta. तो बीटा की वैल्यू कितनी है? H I by V. तो ये आ जाएगा h I by V, ठीक है। Now height of the image by height of the object equals to क्या हो जाएगा?
इसे हम क्या लिख सकते हैं? इसे हम लिख सकते हैं मैग्निफिकेशन। क्या लिख सकते हैं? मैग्निफिकेशन। ठीक, अब यहाँ पे देखो, magnification height of the image by height of the object equals to n1 by n2 into v by u। ठीक है, ये आपका आ जाएगा मैग्निफिकेशन। ना यहाँ पर आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि ये जो हमने वैल्यूज ली हैं v and u, ठीक है, इन सभी वैल्यूज को हमें विद अ साइन पुट करना रहेगा। So we can say put all this, put this all with sign. बोलो क्लियर है? हाँ भाई समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
कोई दिक्कत? ठीक, देखो आगे एक और एक क्वेश्चन देखो। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, समझने लायक है। यहाँ पर हमने 10 सेंटीमीटर रेडियस का एक स्फीयर लिया है। यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1 और यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.5। ठीक है, यहाँ पर हमने एक ऑब्जेक्ट लिया है जो कि 5 सेंटीमीटर पर सेकंड की स्पीड से मूव कर रहा है। कितना? 5 सेंटीमीटर पर सेकंड की स्पीड से क्या कर रहा है? मूव कर रहा है। And it is at 30 centimetre distance. कितने डिस्टेंस पे है? 30 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे है। और यहाँ पर ये जो मिरर है, मतलब सॉरी, जो हमने स्फेरिकल रिफ्लेक्शन के लिए लिया है, स्फीयर लिया है, that is, uh, moving with 1 centimetre पर सेकेंड। ठीक है ना, आपसे पूछा जा रहा है find the velocity of the image. क्या पूछा जा रहा है? Find the velocity of the image.
बोलिए कैसे करेंगे? ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, स्फीयर मूव कर रहा है, स्फेरिकल सरफेस जो ली हुई है वो भी मूव कर रही है। तो यहाँ पर क्या लगा सकते हैं, देखो n2 by v minus n1 by u equals to n2 minus n1 by r। ठीक है, सबसे पहले ये बताइए कि v हमें मिल जाएगा यूजिंग द फॉर्मूला, v आ जाएगा 90 सेंटीमीटर। ये हमने बहुत बार ढूंढा हुआ है, इसलिए मैं डायरेक्टली वैल्यू पुट कर रहा हूँ, v equals to 90 centimetre using the formula. ठीक है ना, देखिए हमें यहाँ पर velocity of the image find करनी है। तो वेलोसिटी ऑफ इमेज फाइंड करने के लिए ये जो हमारे पास इक्वेशन नंबर 1 है, हम इसे क्या कर रहे हैं, डबल डिफरेंशिएट करेंगे। हम इसे क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो इस इक्वेशन को जब आप डिफरेंशिएट करेंगे तो लिख सकते हैं वन अपॉन we जो है उसको जब आप डिफरेंशिएट करेंगे मतलब वन अपॉन एक्स के लिए क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन एक्स स्क्वायर, मतलब कि minus one upon x square, मतलब कि हो जाएगा minus N two by V square dot D V by D T. ठीक है, again minus N one into minus one upon u square, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, plus, so N one by U square into D U by D T. Now we know that the all the value n2, n1 and r, these all values are constant, ये सारे fixed हैं। So इसको differentiate करेंगे then it will be 0, right? Now what we can write, यहाँ पर जो है इसे यहाँ ले जाएंगे तो ये हो जाएगा positive. So we can write dv by dt equals to n1 by n2 into v square by u square dot du by dt। ये हमारे पास में इक्वेशन बनी। अब dv by dt का मतलब क्या है कि image is moving with respect to sphere या सरफेस, और ये है ऑब्जेक्ट के लिए मोशन। ठीक है, velocity of the object with respect to surface. ठीक, सो dv by dt को मैं लिख सकता हूँ velocity of the image with respect to surface is equals to n1 by n2 into v square by u square into velocity of the object with respect to surface. तो velocity of the image with respect to surface के लिए हम लिख सकते हैं velocity of the image minus velocity of the surface is equals to n1 by n2 into v square by u square into velocity of the object minus velocity of the surface. तो ये जो सरफेस है इसकी स्पीड है वन सेंटीमीटर पर सेकेंड, ऑब्जेक्ट की है फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो सबसे पहले तो velocity of the image minus surface की कितनी गिवन है, वन। एन वन, एन वन क्या लेंगे, एन वन क्या आएगा बताओ, जहाँ से आए काम की रेज वो हमारे लिए क्या हो जाता है एन वन, तो यहाँ से काम की रेज आएँगी तो ये एन वन आएगा, दैट इज योर वन, और एन टू आ जाएगा one point five. V square by U square, V का वैल्यू हमें ऑलरेडी पता है कितना आया नाइन्टी सेंटीमीटर, तो नाइन्टी का स्क्वायर बाय यू, यू का स्क्वायर, यू कितना है थर्टी, तो थर्टी का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, into velocity of the object minus velocity of the surface. तो वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट कितना है फाइव और सरफेस के लिए आ जाएगा वन, ठीक है। तो velocity of the image minus velocity of the image equals to, देखो यहाँ पर क्या करेंगे नाइन्टी का स्क्वायर बाय थर्टी का स्क्वायर करेंगे, फाइव माइनस वन फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर जब आप कैलकुलेट करेंगे then you will get the answer twenty five centimetre per second, ये आंसर आ जाएगा। वेलोसिटी ऑफ द इमेज कितनी आ जाएगी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड। बोलो कोई दिक्कत यहाँ तक किसी को? हाँ भाई, एनीवन हैज एनी डाउट? यहाँ पे ये कैसे कैलकुलेट किया गया, वेलोसिटी ऑफ इमेज कैसे निकाली गई, किसी को कोई डाउट है यहाँ पर?
No sir. No sir.
पक्का?
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
चलिए ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है पार्ट हमारा वो है लेंस। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं लेंस। देखिए लेंस और मिरर के अंदर बहुत सारी सिमिलरिटीज भी हैं, ठीक है। तो मैं उस पार्ट पे ज्यादा फोकस अब नहीं करूँगा जो हम ऑलरेडी पढ़ के आए हैं and which is similar to the mirror.
मतलब कि एक ही टाइप के क्वेश्चन बार बार कराने का कोई फायदा नहीं है, इसीलिए लेंसेज के अंदर हम वो चीजों को स्टडी करेंगे जो दोनों से अलग है। बिल्कुल, मतलब मिरर के केस में बताऊँगा जरूर कि क्या-क्या आ सकता है, लेकिन उसी टाइप के क्वेश्चंस को रिपीट करा करा नहीं जाएगा। मैंने आपको मिरर में बता दिया था इस चीज के बारे में पहले ही कि मिरर में हमने इसीलिए इतना टाइम लिया है because आपके लिए लेंस इजी हो जाएगा। अगर मिरर को अच्छे से कर लेंगे तो लेंसेज आपके लिए बहुत इजी हो जाएँगे, राइट। अब सबसे पहले चीज तो लेंसेज, तो यहाँ पर हम लेंसेज की जो बात करेंगे we will talk about thin lenses. सबसे पहली चीज तो आपके दिमाग में ये क्लियर होनी चाहिए कि हम लेंसेज के बारे में बात करें, that means we are talking about thin lenses, right. चलिए देखिए, एक ये आपका लेंस है, this is we can say thin lens. Next is ये मोटा लेंस है, थिक, ठीक है। ये बाय कॉन्वेक्स, क्योंकि आप दोनों तरफ से देखेंगे तो ये आपको कॉन्वेक्स ही दिखाई देगा, इसीलिए हम इसे कहते हैं बाय कॉन्वेक्स, ठीक है। नेक्स्ट is ये हो गया आपका बाय कॉन्केव। ये सब आपने टेंथ में पढ़ा होगा। ये बताइए, ये है प्लेनो कॉन्वेक्स और ये प्लेनो कॉन्केव। बोलो क्लियर है, समझ में आया? तो ये लेंसेज के टाइप्स हैं बेटा। एक और है, समझिए, इसे कहते हैं कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस। क्या कहते हैं? कॉन्वेक्सो कॉन्केव लेंस। ठीक है, यहाँ पर ये R1 है और ये R2 है, and from diagram also we can say that R2 is greater than R1। ठीक है, क्लियर है सभी को? ये जो लेंसेज हैं इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, किसी को आइडिया है इसका? I think मैंने बताया हुआ है पहले, वैसे तो आपको याद है लेंसेज कैसे फॉर्मेशन होता है, लेंसेज बनते कैसे हैं?
स्फीयर में से।
स्फीयर में से, राइट, बिल्कुल। जैसे मान लीजिए अगर मैं यहाँ पर दो स्फीयर आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, उससे आपको आइडिया भी लग जाएगा। देखिए जैसे मान लीजिए एक स्फीयर, एक ये स्फीयर हो गया और एक ये स्फीयर हो गया, तो क्या अब आपको यहाँ पर एक कॉन्वेक्स लेंस दिखाई दे रहा है, राइट? समझ में आया? ये कॉन्वेक्स लेंस हो गया। सिमिलरली अगर हमारे पास इसी तरीके से दो और स्फीयर हैं तो देखिए क्या ये कॉन्केव लेंस बन गया? यस और नो? क्लियर है यहाँ तक बेटा? क्लियर है?
Yes sir.
हाँ।
सर एक बार आगे वाली स्लाइड करो ना।
Yes sir.
दिख रही है स्लाइड आगे वाली?
नहीं।
अब
नहीं।
अब यहाँ पर जो लेंस है, ठीक है, जैसे ये लेंस हम ले रहे हैं, तो इस लेंस में यहाँ पर एक इसका सेंटर आएगा और एक यहाँ पर आएगा, राइट। तो ये दोनों को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है उसे हम कहते हैं ऑप्टिकल एक्सिस। क्या कहते हैं? ऑप्टिकल एक्सिस, या फिर इसे प्रिंसिपल एक्सिस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें ये लेंस की, तो इस यहाँ पर जो लेंस है इसके लिए ऑप्टिकल सेंटर कहाँ आएँगे दोनों के? तो देखो जो प्लेन सरफेस है उसका सेंटर तो हमें मिलता है इन्फिनिटी पे। कहाँ मिलता है? ठीक है। सो सबसे पहले तो यहाँ पर इसका सेंटर मिलेगा प्लेन सरफेस का, centre of the plane surface at infinity, centre of a plane surface at infinity. तो हमें क्या करना है? We just draw a line perpendicular to the plane surface. मतलब ये जो प्लेन सरफेस है इस प्लेन सरफेस के परपेंडिकुलर हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। और ये उस केस में हमारी ऑप्टिकल एक्सिस बन जाती है। क्लियर? नेक्स्ट देखिए आगे। देखिए हमने यहाँ पे टाइप्स ऑफ लेंसेज को देख लिया, लेकिन हमें जिस लेंस को डिटेल में स्टडी करना है वो है thin lens. So let's talk about thin lens now. Here we have thin lens. ये कुछ इस तरीके से हमने ले लिया, ठीक है।
ना देखिए, ये हमने ले लिया object which is placed at distance u, ठीक है। सराउंडिंग मीडियम जो है वो है एयर और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिया है म्यू, थिकनेस है लेंस की टी, बट जो थिकनेस हमने टी ली है, T is the thickness of the lens which is negligible, thickness of a lens which is negligible, right. इसकी रेडियस आर वन मान लेते हैं, इसकी रेडियस are to. अब क्या होगा देखिए, ये जो ऑब्जेक्ट है यहाँ से एक रे गई ऐसे, ठीक है, और इस रे से रिफ्रैक्ट होके हमें इमेज मिल गई यहाँ पर इस पॉइंट पे I one. तो ये जो दूरी हुई है, ये दूरी कितनी है, ये दूरी है we one, ठीक है। अब ये जो इमेज मिली, ये इमेज are to surface के लिए क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यस और नो, ठीक है। और उसकी ये image which is act as an object for the surface and image will be formed here which we can take V. बोलो क्लियरिटी है? इसका फॉर्मूला बनाओ। देखो हमारे पास में बेसिक फॉर्मूला क्या है कि N two by V minus N one by U equals to N two minus N one by R, right. अब यहाँ पर एन टू मतलब कि जहाँ पे रे जा रही है, तो कहाँ जा रही है रे, तो यहाँ पे जा रही है, तो वहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है? तो भाई साहब म्यू है बाय we, मतलब कि इमेज कहाँ मिल रही है? तो इमेज वही मिल रही है हमें we one पे। कहाँ मिल रही है? We one पे, because we are considering for the first case. अभी हम फर्स्ट केस की बात कर रहे हैं। सो यहाँ पर हमें इमेज मिलेगी we one पे, minus N one by U, N one that means surrounding, that is air, by U, ये हमारे पास यू है, equals to N two minus N one by R. So N two कितना है? तो एन टू है म्यू, एन वन कितना है? वन अपॉन are. यहाँ पर जो इक्वेशन बनी, इस इक्वेशन में मैंने कहीं पर भी साइन का यूज नहीं किया, because I am deriving a general equation, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी लिख देता हूँ विदाउट साइन, because हमने कहीं पर भी साइन का यूज नहीं किया है, plus minus nothing we have used yet, right. तो दिस इज विदाउट साइन, ठीक। ये इक्वेशन वन हो गई। सेकंड इक्वेशन की अगर हम बात करें, so for the second equation again, अब आप देखिए सेकंड इक्वेशन में क्या होगा कि this image act as an object now for the second surface. So now N two क्या है? N two is your one by object की दूरी, सॉरी इमेज कहाँ मिल रही है? तो we distance में इमेज मिल रही है, तो one by V minus N one, N one that is, uh, mu, ठीक है, वो क्या आ जाएगा? म्यू बाय यू, मतलब कि ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पे है? तो ऑब्जेक्ट है we one दूरी पे, तो हमने ले लिया V one equals to N two minus N one by R. तो एन टू हमारे पास है इस केस में वन, एन वन है म्यू बाय आर, आर मतलब आपका यहाँ पे आ जाएगा R two, because we have consider, we have taken the second surface, और यहाँ पे R one because we have taken the first surface, ठीक है। तो equation one and equation two we have taken, that is also without sign. अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देते हैं, now adding both equation one and two, तो we can say adding equation one and two, दोनों इक्वेशन को ऐड कर देते हैं। ऐड करने से क्या होगा, तो देखो, देखो mu by V one, mu by V one cancel out हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, तो बचेगा one by V minus one by U equals to Mu minus one into one by R one minus one by R two. ठीक है, क्लैरिटी है। अच्छा, अब यहाँ पर अगर यहाँ पर मैंने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें पता था कि सराउंडिंग मीडियम में जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिया है that is air. अगर मान लीजिए हमें नहीं पता, कुछ भी हो सकता है सराउंडिंग का मीडियम, और इसे और जनरलाइज करना है तो हम क्या लिख सकते हैं, जहाँ पर वन है उसको मैं लिख सकता हूँ म्यू एस, मतलब कि सराउंडिंग मीडियम के लिए refractive index minus mu S by U equals to mu minus one into one by sorry mu अब क्या है तो लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और ये जो वन है that is again refractive index of surface, sorry surrounding into one by R one minus one by R two. तो ये हमारे पास में ये एक इक्वेशन बन गई। बोलो क्लियर है यहाँ तक? एनीवन हैज एनी डाउट ना?
No sir.
इसको अगर हम और सिंप्लीफाई करना है तो ये म्यू एस को बाहर ले जाके इधर नीचे ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा, ये म्यू एस से डिवाइड कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, one by V minus one by U equals to mu L, mu L by mu S minus one into one by R one minus one by R two. बोलो क्लियर है? हाँ भाई, है किसी को डाउट? ओके, अब एक चीज समझिए कि फोकस की अगर हम बात करें फॉर फोकस, तो लेंस के केस में अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो इमेज कहाँ फॉर्म हो रही है, इमेज फॉर्म हो रही है फोकस पे, राइट। यहाँ पर मैं one by V minus one by U को क्या वन बाय एफ से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। तो यहाँ पर अगर मुझे फोकल लेंथ फाइंड करनी है then I will definitely directly write one by F is equals to Mu L by mu S minus one into one by R one minus one by R two. अगर आपसे फोकल लेंथ पूछी जाए तो आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, अगर आपसे वी पूछा जाए तो आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। जहाँ पर जैसी डिमांड है, जहाँ पर जैसी रिक्वायरमेंट है, जो चीज आपको फाइंड आउट करनी है उसके अकॉर्डिंग आपको फॉर्मूला पुट करना रहेगा। बोलो क्लियर है यहाँ तक? Anyone has any doubt in this? कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिनको ध्यान में रखना है, क्या क्या है वो देखो। ये जो फॉर्मूला हमने डिराइव किया है ये फॉर्मूला वैलिड किस चीज के लिए है? यहाँ पर हमने कुछ फॉर्मूलाज डिराइव किए and this formulas are valid for paraxial rays. Thin lens होना चाहिए, चाहो तो नोट डाउन कर लो। वैलिड फॉर पैरेक्सियल रेज। दूसरा है thin lens and surrounding medium should be same. Surrounding medium should be same. जिससे अगर हमने ये लेंस लिया है तो इस लेंस में ये जो है जहाँ से रे अगर एक फॉल होती है तो अनडेविएटेड जाती है, ठीक है। इस पॉइंट को हम कहते हैं पोल, जिसे हम पी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? पी से। इसे हम कहेंगे अनडेविएटेड रेज, अनडेविएटेड रेज, ठीक है। जहाँ जाए काम की रेज उसे हम क्या लेते हैं? Positive. V U R one and R two, इसे हमें साइन के साथ रखना है। दोनों तरफ जो मीडियम आएगा वो कैसा होना चाहिए? सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। जब ये कंडीशन है तभी आप ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है बेटा?
देखिए question, n is equals to 2, यहाँ भी n equals to 2 है। R1 लिया है 20 सेंटीमीटर और R2 लिया है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। So R1 is equals to plus 20 centimetre and R2 equals to minus 10 centimetre. कब लेंगे बता सकते हो कोई? जब हम ये मानेंगे कि रे कहाँ से जा रही है, यहाँ से जा रही है, ठीक है। रे जहाँ जिस सरफेस पे रे पहले जाती है, हमेशा याद रखना, जिस सरफेस पे रे पहले जाती है उसे हमें क्या लेनी है, वो आपका आर वन है, ठीक है। और जिस पे रे बाद में जाएगी वो आपका are to है, ठीक। प्लस और माइनस डिपेंड्स ऑन what, रे कहाँ से आ रही है कहाँ जा रही है। अब हम लिखें तो लिख सकते हैं one by F is equals to mu L by mu S, मतलब कि refractive index of the lens by refractive index of the surrounding. तो लिख सकते हैं mu L by mu S minus one into one by R one minus one by R two. तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ लेंस क्या है, 1.5, और refractive index of the surrounding क्या है, that is 2 minus 1, 1 upon R one minus one upon R two. तो one by R one, R one कितना लिया है 20, तो one by twenty minus one by R two, तो वो आर टू की वैल्यू कितनी है माइनस टेन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा प्लस वन बाय टेन, ठीक है। Now we can say that 1 by f is equals to minus 1 by 4 into 3 by 20 तो फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी? Minus eighty by three centimetre will be a focal length. ये आंसर आना चाहिए, ठीक है? और नहीं आ रहा है तो कुछ गड़बड़ है। अब यहाँ पर एक चीज मुझे बताइए कि यहाँ पर अगर मैंने कहा कि रे यहाँ से ऐसे जा रही है, कुछ इस डायरेक्शन में मैंने रे ली है, अगर मान लीजिए रे यहाँ से आती, सपोज मैं ये कहता कि रे यहाँ से आ रही है, इन that case क्या आंसर आना, क्या आंसर चेंज होता है या नहीं होता? आप सॉल्व कीजिए और मुझे बताइए। स्टार्ट सॉल्विंग इट एवरीवन, सोना नहीं है।
सर सेम आता।
सेम आएगा, हाँ ओके। किस किस का कहना है कि सेम आ रहा है भाई? जो स्टैंडर्डाइज बुक्स हैं उसके अंदर कॉन्वेक्स लेंस को इस तरीके से दिया जाता है। देखिए ये कॉन्वेक्स लेंस है। जो फॉरेन ऑथर्स की बुक्स होती हैं स्टैंडर्डाइज, उसके अंदर कॉन्वेक्स लेंस को कुछ इसी तरीके से बनाया जाता है। ये optical axis, if the ray is coming parallel, if the ray is coming in this way, ठीक है, तो ये कुछ ऐसे मूव करती है लाइक this, और ये है कन्वर्जिंग लेंस जिसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव है। क्या कहते हैं इसे? कन्वर्जिंग लेंस, ठीक है।
कॉन्वेक्स लेंस को हम तभी कन्वर्जिंग कह सकते हैं, या हम ये श्योरली कह सकते हैं कि वो कन्वर्जिंग कन्वर्जिंग लेंस की तरह ही एक्ट करेगा जब उसे एयर में रखा गया होगा। कहाँ रखा गया होगा? एयर के अंदर। तो हम उसे कह सकते हैं if the convex lens is put in air, in that case only focal length is always positive and converging. Tenth standard तक क्या होता है कि आप लोगों के कोई ऐसे केसेस नहीं आते हैं जिसके अंदर मीडियम चेंज होता हो। हर एक के अंदर मीडियम में क्या होता है, एयर होती है, सराउंडिंग मीडियम हमेशा एयर रहता है। That's why वहाँ पर एक हम ये स्टेटमेंट दे देते हैं कि कॉन्वेक्स लेंस जो है वो हमेशा कन्वर्जिंग लेंस की तरह एक्ट करता है और उसकी जो फोकल लेंथ है वो हमेशा पॉजिटिव होती है। बट कंडीशन ये है कि वो लेंस एयर में होना चाहिए। समझ में आया? क्लियर है स्टेटमेंट सभी को?
Yes sir.
तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इसे आप याद रखिएगा। If it is placed in air, in that case only focal length is positive and converging. Clear है बेटा? और जो कॉन्केव लेंस है, समझिए, जो कॉन्केव लेंस है उसे कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ये जो मैं बता रहा हूँ this is standard diagram, जो आप फॉरेन ऑथर्स की जो बुक्स हैं वो मोस्टली उसी में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, like this ray may go like this, and here concave lens act as a diverging lens, so ray will move like this. और अगर आप इसे रिट्रेस करेंगे then यहाँ पे आपको <clears throat> इमेज फॉर्म होगी। बोलो क्लियर है? तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं, जैसे कि हमने स्टेटमेंट आगे भी स्टडी किया है कि जो पैरेक्सियल रेज हैं, जो पैरेलल जा रही हैं, the paraxial rays they appears to meet या दे एक्चुअली मीट, ठीक है। जहाँ पर वो पैरेक्सियल रे मीट होती हैं उस पॉइंट को हम फोकल पॉइंट कह सकते हैं। क्लियर है ये चीज? Either we can see in that way और we can say it appears to meet, ठीक है। यहाँ पर जो फोकल लेंथ है, ये फोकल लेंथ कैसी है? Negative and it's a diverging, same condition as above, कि एयर में रखा गया है उस कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि it will be a diverging and focal length is negative. एक बार एक क्वेश्चन पूछा गया और उसमें ये कहा गया कि लेंस और मिरर इन दोनों को पानी में डाल दिया गया तो किसकी फोकल लेंथ चेंज होगी, बताइए। अगर एक मिरर और एक लेंस को पानी में डाल दिया जाता है तो फोकल लेंथ किसकी चेंज हो जाएगी, बताइए। खुशी,
लेंस की।
काव्या,
लेंस।
मिरर की।
शान,
लेंस।
देव,
लेंस।
विश्वा,
लेंस की।
पार्थ प्रजापति,
लेंस की।
पार्थ मेहता। बिकॉज मिरर की फोकल लेंथ फिक्स्ड है,
रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे मतलब डिपेंड नहीं करती।
मिरर की फोकस, फोकल लेंथ फिक्स है, that is R by two, that is for mirror. लेकिन जो लेंस है तो लेंस की फोकल लेंथ चेंज हो सकती है। समझ में आया? We can say focal length of a lens can be changed. Focal length of a lens can be changed. Clear है यहाँ तक? जब हम उसे पानी में डालेंगे तो मिरर और लेंस दोनों में से किसकी फोकल लेंथ चेंज हो रही है? So we can say lens की फोकल लेंथ चेंज हो जाएगी। क्लियर है बेटा यहाँ तक?
यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो आज हम यहीं तक रखेंगे, कल हम लेंसेज को कंटिन्यू करेंगे और आप एक बार घर पे बैठ के रिवाइज करना, लेंसेज के जितने केसेस हैं वो सारे केसेस आपको स्टडी करने रहेंगे। फाइन।